हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में रेलवे के परीक्षा में पूछे गए सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करेंगे जो रेलवे के एग्जाम में पूछे गए हैं। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो का pdf लेने के लिए मेरे telegram channel को ज्वाइन अवश्य करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर अवश्य कर दीजिएगा, इसके लिए सदा आपका आभारी रहूंगा। दोस्तों, गवर्नर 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 जनरल एवं वायसराय से संबंधित परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों का अध्ययन करने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं प्रथम प्रश्न से। रॉलेट को किस वर्ष पारित किया गया था? तो रॉलेट को किस वर्ष पारित किया गया था? इसे उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पारित किया गया था। अगला प्रश्न, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। अगला प्रश्न, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल के विभाजन का आदेश किसके द्वारा दिया गया था? तो बंगाल के विभाजन का आदेश लॉर्ड कर्जन के द्वारा दिया गया था। अगला प्रश्न, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को मिली आज़ादी के वक्त समय क्या था? तो भारत को आज़ादी के वक्त का समय आधी यात्री थी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, जुलाई उन्नीस सौ पाँच में बंगाल के विभाजन का आदेश किसने दिया था? तो बंगाल के विभाजन का आदेश लॉर्ड कर्जन के द्वारा दिया गया था। अगला प्रश्न, भारत के गवर्नर जनरल के रूप में विस्काउंट लुइस माउंटबेटन की जगह किसने ली थी? तो लुइस माउंटबेटन की जगह सी राजगोपालचारी को मिली थी। अगला प्रश्न, आज़ादी के बाद भी कौन भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना रहा था? तो कौन गवर्नर जनरल बना रहा था? वह लुइस माउंटबेटन थे, जो आज़ादी के बाद भी लॉर्ड गवर्नर जनरल थे। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के अस्तित्व में आने से पहले डायस भारत का आखिरी गवर्नर जनरल था। तो कौन था? चक्रवर्ती राजगोपालचारी था। अगला प्रश्न, ब्रिटिश द्वारा प्लासी युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया था? तो यह रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में लड़ा गया था। अगला प्रश्न, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति किसने बनाई थी? तो यह नीति लॉर्ड डलहौजी के द्वारा बनाई गई थी। अगला प्रश्न, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के साथ क्या सच नहीं है? तो क्या सच नहीं है? अधिनियम ने उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ उनतालीस तक बीस वर्ष अवरुद्ध किए थे। यह कथन सत्य नहीं है।
अगला प्रश्न, वर्ष 1931 में भारत की नई राजधानी के रूप में नई दिल्ली का उद्घाटन करने वाले वायसराय का नाम क्या था? तो उस वायसराय के नाम लॉर्ड इरविन था। अगला प्रश्न, ब्रिटिश सरकार ने कुख्यात रॉलेट अधिनियम कब पारित किया था? इस अधिनियम में बिना मुकदमे के राजनीतिक नजरबंदी की अनुमति दी गई थी। तो यह कब दी गई थी? इसे उन्नीस सौ उन्नीस में दी गई थी। अगला प्रश्न, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग थे। अगला प्रश्न, 1781 में भारत के पहले गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स ने मुस्लिम कानून के अध्ययन और शिक्षण के लिए डायस में मदरसा की स्थापना की थी। तो मदरसा की स्थापना कलकत्ता में की थी। अगला प्रश्न, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम डायस में बनाया था। तो अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम 1835 ईस्वी में बनाया था। अगला प्रश्न, बंगाल का विभाजन किस वर्ष में हुआ था? तो बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा व्यापगंत के सिद्धांत से जुड़ा हुआ है? तो हड़प नीति से कौन जुड़ा हुआ है? जिसे व्यापगंत के सिद्धांत से नाम से जानते हैं, यह डलहौजी जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न, ब्रिटिश भारत में मार्ले मिंटो सुधार किस वर्ष में पारित किए गए थे? तो यह 1909 ईस्वी में पारित किए गए थे। अगला प्रश्न, 1781 में भारत के पहले गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स ने मुस्लिम कानून के अध्ययन और शिक्षण के लिए डायस में मदरसे की स्थापना की थी। तो मदरसे की स्थापना कलकत्ता में की थी। अगला प्रश्न, डायस जिन्होंने 1848 में गवर्नर जनरल के रूप में पदभार संभाला, ने हड़प नीति नामक नीति तैयार की थी। तो हड़प नीति किसने तैयार की थी? लॉर्ड डलहौजी ने तैयार की थी। अगला प्रश्न, रॉबर्ट क्लाइव ने डायस में एक दोहरी सरकार की शुरुआत की, जिसके तहत मीर जाफर को एक बार फिर नवाब बनाया गया था। तो मीर जाफर को कहाँ का नवाब बनाया गया था? बंगाल का बनाया गया था। अगला प्रश्न, रैतवाड़ी व्यवस्था को डायस और मदरसे में शुरू किया गया था। तो यह कब शुरू किया गया था? इसे बम्बई में शुरू किया गया था।
अगला प्रश्न, वर्तमान के पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पंजाब के कुछ हिस्सों में 1830 में डाइस को शुरू किया गया था। तो 1830 में महालवाड़ी व्यवस्था को शुरू किया गया था। अगला प्रश्न, डाइस ने सन सत्रह सौ तिरानवे में भारतीय सिविल सेवा शुरू की थी। तो भारतीय सिविल सेवा लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा शुरू किया गया था। अगला प्रश्न, डाइस में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में एक शिक्षा प्रणाली पेश की जिसे वुड के डिस्पैच के नाम से जाने जाने लगा। तो वुड डिस्पैच कब पारित किया गया था? यह अठारह सौ चौवन ईस्वी में पारित किया गया था। अगला प्रश्न, रैतवाड़ी व्यवस्था डाइस वर्ष में शुरू की गई थी। तो यह कब शुरू की गई थी? 1820 ईस्वी में शुरू की गई थी। अगला प्रश्न, भारत के गवर्नर जनरल का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा सृजित किया गया था? तो यह पद चार्टर अधिनियम 1833 में सृजित किया गया था। अगला प्रश्न, स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो पहला गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। अगला प्रश्न, लॉर्ड लिनलिथगो द्वारा अगस्त प्रस्ताव निम्न में से किस वर्ष में लाया गया था? तो यह 1940 ईस्वी में लाया गया था। स्वतंत्र भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? तो प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालचारी थे। अगला प्रश्न, मद्रास और बॉम्बे की विधायी शक्तियों के विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया किस अधिनियम द्वारा शुरू हुई थी? तो यह अधिनियम भारतीय परिषद अधिनियम 1861 में शुरू हुई थी। दिल्ली समझौता के दौरान ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? तो ब्रिटिश भारत का वायसराय लॉर्ड इरविन था। अगला प्रश्न, इल्बर्ट बिल पेश किए जाने के समय ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? तो उस समय वायसराय लॉर्ड रिपन थे जब इल्बर्ट बिल पेश किया गया। अगला प्रश्न, ब्रिटिश भारत में टेलीग्राफ के आगमन के समय गवर्नर जनरल कौन था? उस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी थे। अगला प्रश्न, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के दौरान बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय governor general Lord Warren Hastings थे।
अगला प्रश्न, सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड चार्ल्स कॉर्नवालिस ने अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया था? तो अस्थायी बंदोबस्त बंगाल में लागू किया था। सहायक संधि भारत में ब्रिटिश क्षेत्र का विस्तार करने के लिए अभ्यास की जाने वाली सबसे महत्वपूर्ण नीतियों में से एक थी, जिसे डायस द्वारा पेश किया गया था। तो इसे किस द्वारा पेश किया था? लॉर्ड वेलेजली के द्वारा पेश किया गया था। अगला प्रश्न, वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल, बिहार और उड़ीसा में डायस शुरू की गई थी। तो यह कब शुरू की गई थी? बंगाल, बिहार और उड़ीसा में अस्थायी बंदोबस्त शुरू की गई थी सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। बंगाल कोयला कंपनी की स्थापना सन डायस में हुई थी। तो इस कंपनी की स्थापना अठारह सौ तिरालीस ईस्वी में हुई थी। डायस ने ग्रैंड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण करवाया था। तो ग्रैंड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण किसने कराया था? लॉर्ड ऑकलैंड के द्वारा कराया गया था। अगला प्रश्न, डायस ब्रिटिश की ग्रीष्मकालीन राजधानी थी। तो ब्रिटिश की ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला थी। अगला प्रश्न, भारतीय दंड संहिता 1860 डायस के शासन में तैयार की गई थी। तो यह कब तैयार की गई थी? यह लॉर्ड केनिंग के द्वारा तैयार की गई थी। बेपगंद का सिद्धांत या हड़प नीति को डायस ने लागू किया था। तो यह कब लागू किया था? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लागू किया गया था। स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल का नाम डायस था। तो उस गवर्नर जनरल का नाम सी राजगोपालचारी था। अगला प्रश्न, चौरी चौरा घटना के कारण किस आंदोलन को अचानक रोकना पड़ा था? तो यह असहयोग आंदोलन को रोकना पड़ा था। अगला प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड डफरिन थे। अगला प्रश्न, ब्रिटिश राज्य के भारत पर दो शताब्दी लंबे शासन में अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? तो अंतिम British governor general Lord Mountbatten थे। ब्रिटिश काल में भारत में प्रथम जनगणना किसके काल में हुई थी? तो प्रथम जनगणना लॉर्ड मेयो के काल में हुई थी। किस वायसराय के शासन काल में कलकत्ता, मद्रास और बंबई के तीन प्रमुख नगरों में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी? तो उच्च न्यायालय की स्थापना लॉर्ड केनिंग के द्वारा हुई थी। भारतीय विधानसभा को पहली बार द्विसदनीय किसके द्वारा बनाया गया था? तो द्विसदनीय भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में बनाया गया था।
अगला प्रश्न, भारत में उपनिवेश राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। तो इसमें निम्नलिखित घटना पर विचार करना है। मार्ले मिंटो सुधार एक्ट, कलकत्ता के स्थान पर दिल्ली का राजधानी बनना, प्रथम विश्व युद्ध और लखनऊ पैक्ट। तो सबसे पहला कौन सी घटना हुई थी? इसमें सबसे पहली घटना मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम हुआ था। उसके बाद कलकत्ता के स्थान पर दिल्ली राजधानी का बनना वह हुआ था। उसके बाद प्रथम विश्व युद्ध और तब लखनऊ पैक्ट, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो पहला भारतीय शासक हैदराबाद के निजाम थे। अगला प्रश्न, सिपाही विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। अगला प्रश्न, उन्नीस सौ छियालीस में भारत में अंतरिम सरकार बनाने के लिए लॉर्ड वेबल ने किसे आमंत्रित किया था? तो लॉर्ड वेबल ने किसे आमंत्रित किया था? जवाहरलाल नेहरू को। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन भारत के गवर्नर जनरल थे? तो भारत के गवर्नर जनरल सी राजगोपालचारी थे। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो उस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। अगला प्रश्न, तीन जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस योजना की उद्घोषणा किस गवर्नर जनरल ने की है? यह घोषणा लॉर्ड माउंटबेटन के द्वारा किया गया था। ब्रिटिश भारत सरकार की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कब स्थानांतरित की गई थी? तो यह उन्नीस सौ ग्यारह से बारह में की गई थी। उन्नीस सौ चार के भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित होने के समय भारत का वायसराय कौन था? तो भारत का वायसराय कर्जन थे। अठारह सौ छप्पन में कुशासन के आरोप में लॉर्ड डलहौजी किस राज्य पर कब्जा कर लिया गया था? तो लॉर्ड डलहौजी किस राज्य पर कब्जा कर लिया था? यह अवध पर कर लिया था। बंगाल में दोहरे शासन की नीति किसने लागू की? दोहरे शासन की नीति रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा लागू की गई। व्यापकत्व का सिद्धांत किस गवर्नर जनरल द्वारा लागू किया गया था? तो यह सिद्धांत लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लागू किया गया था। प्रिट्स ऑफ इंडिया एक्ट कब पारित हुआ था? तो प्रिट्स ऑफ इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पारित हुआ था। अगला प्रश्न, किस अधिनियम के तहत मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन की शुरुआत हुई थी? तो पृथक निर्वाचन की शुरुआत भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ में हुई थी।
लॉर्ड वेलेजली ने पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना डाइस में की थी। तो पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में की थी। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना डाइस के स्थान पर हुई थी। तो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना ब्रिटिश पीवी काउंसिल के स्थान पर हुई थी। भारत का पहला वायसराय कौन था? तो भारत का पहला वायसराय लॉर्ड कैनिंग थे। किस अधिनियम ने भारत में दोहरी सरकार को समाप्त कर दिया? तो दोहरी सरकार को भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन में समाप्त कर दिया गया था। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी को नियंत्रित और विनियमित करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने कौन सा अधिनियम लागू किया था? तो इसमें कौन सा अधिनियम लागू था? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। बंगाल के पहले गवर्नर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया था? वारेन हेस्टिंग्स को। केंद्रीय लोक सेवा आयोग की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो यह उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में हुई थी। किस वर्ष में प्रिंट्स का भारत अधिनियम पारित किया गया था? तो प्रिंट्स का भारत अधिनियम यह सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पारित किया गया था। सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक किसे कहा जाता है? तो इसका जनक लॉर्ड मिंटो को कहा जाता है। भारत में पोर्टफोलियो प्रणाली प्रथमगत किसने प्रारंभ की है? तो यह लॉर्ड कैनिंग के द्वारा किया गया है। सरकारी कर्मचारियों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता की प्रणाली का प्रारंभ किस अधिनियम में दिया गया था? तो यह चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन में दिया गया था। गुड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए अधिनियम के बाद किसे भारतीय प्रशासन का संपूर्ण प्राधिकार दिया गया है? यह प्राधिकार ब्रिटिश क्राउन को दिया गया है। किस वर्ष फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी? तो फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में की गई थी। अगस्त ऑफर कब हुआ था? तो अगस्त ऑफर 1940 में हुआ था। मैग्ना कार्टा नागरिकों के अधिकारों का घोषणा पत्र है जिसे इंग्लैंड के सम्राट द्वारा वर्ष डाइस में जारी किया था। तो यह कब जारी किया गया था? यह 1215 में जारी किया गया था। ब्रिटिश भारत में टेलीग्राफ के आगमन के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी थे। किस चार्टर कानून ने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार कारोबार को खत्म कर दिया है? तो यह एकाधिकार को खत्म चार्टर अधिनियम 1813 में खत्म कर दिया है। निम्नलिखित में से किस प्रणाली को भारत में अंग्रेजी साहित्य का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? वुड डिस्पैच को कहा जाता है।
सहायक संधि का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल से संबंधित है? तो यह लॉर्ड वेलेजली से संबंधित है। उन्नीस सौ पैंतालीस के शिमला सम्मेलन के दौरान भारत का वायसराय कौन था? तो भारत का वायसराय वेवेल थे। जालियांवाला बाग नरसंहार किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान हुआ था? तो यह लॉर्ड चेम्सफोर्ड के कार्यकाल के दौरान हुआ था। इनमें से भारत के किस वायसराय ने निर्वाचित अस्थायी सरकार निकायों के सृजन की पहल की थी? तो यह किसने की थी? लॉर्ड रिपन ने की थी। भारत में सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली सबसे पहले डायस द्वारा शुरू की गई थी। तो सबसे पहले मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स उन्नीस सौ उन्नीस में की गई थी। उन्नीस सौ बारह में सिविल सेवाओं के संबंध में रॉयल कमीशन के गठन के समय वाइसराय कौन था? तो उस समय वाइसराय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय था। व्यापगंध का सिद्धांत नीति किसने तैयार की थी? तो यह सिद्धांत नीति लॉर्ड डलहौजी के द्वारा तैयार की गई थी। अगला प्रश्न, भारत का पहला उच्च न्यायालय डायस में स्थापित किया गया था। तो यह कहाँ स्थापित किया गया था? कलकत्ता में स्थापित किया गया था। विधवा पुनर्विवाह की अनुमति देने वाला कानून किस वर्ष पारित किया गया था? तो यह अठारह सौ छप्पन में पारित किया गया था। अस्थायी बंदोबस्त लागू होने के समय वर्धमान का राजा कौन था? तो वर्धमान का राजा तेज चंद्र थे। गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने किस साम्राज्य को चेरी कहा था? किस साम्राज्य को? अवध साम्राज्य को। पहली यात्री रेलवे ट्रेन बॉम्बे और ठाणे के बीच कब चलाई गई थी? तो यह अठारह सौ तिरपन में चलाई गई थी। भारत में पहली यात्री रेलगाड़ी का संचालन किसके बीच हुआ था? तो यह किसके बीच हुआ था? बम्बई और ठाणे के बीच चली थी। सैनिक विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल कौन थे? तो सैनिक विद्रोह के समय गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे, जिसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नाम से जानते हैं। इनमें से भारत के किस वायसराय ने निर्वाचित स्थानीय सरकारी निकायों के सृजन की पहल की थी? तो यह लॉर्ड रिपन के द्वारा। ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा किस वर्ष में अस्थायी बंदोबस्त को अमल में लाया गया था? तथा अस्थायी बंदोबस्त के अमल में सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लाया गया था। भारत में किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मेरी के स्वागत के लिए उन्नीस सौ ग्यारह में गेटवे ऑफ इंडिया को पारंपरिक डायस शैली में बनाया गया था। तो यह किस शैली में बनाया गया था? इंडो सारसेनिक शैली में बनाया गया था। सहायक गठबंधन सत्रह सौ अंठानवे में डायस द्वारा तैयार एक गैर हस्तक्षेप नीति थी। तो क्या हस्तक्षेप नीति थी? Lord Wellesley.
इनमें से कौन सा अठारह सौ तिरपन में अंग्रेजों द्वारा भारत के लिए किए गए सबसे महत्वपूर्ण योगदानों में से एक है जिसमें लोगों को लंबी दूरी की यात्रा करने में सक्षम बनाया है? तो लंबी दूरी की यात्रा रेल मार्ग के द्वारा। सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त लागू होने के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो बंगाल का गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। सत्रह सौ अंठानवे में निम्न में से कौन गवर्नर जनरल बना और कलकत्ता में अपने लिए एक विशाल महल गवर्नमेंट हाउस का निर्माण किया था? तो गवर्नमेंट हाउस का निर्माण लॉर्ड वेलेजली के द्वारा किया गया था। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? इसके गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे 1815 में भारत का पहला सर्वेयर जनरल नियुक्त किया गया था। तो किसे नियुक्त किया गया था? कोलिन मैकेंजी को नियुक्त किया गया था। अवध राज्य को किसने ब्रिटिश राज्य में विलय किया था? तो ब्रिटिश भारत राज्य में विलय किसने किया था अवध को? यह लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था। किंग जॉर्ज तृतीय ने मद्रास में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किस वर्ष में कराई थी? तो उच्चतम न्यायालय की स्थापना 1800 ईस्वी में कराई थी। किस वर्ष में तत्कालीन शहंशाह जॉर्ज पंचम ने दिल्ली को आधिकारिक रूप से ब्रिटिश भारत की राजधानी घोषित किया गया? तो यह उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में घोषित किया गया। बॉम्बे डेक्कन में पहली राजस्व बंदोबस्ती का संचालन किस वर्ष हुआ था? तो यह 1820 में हुआ था। लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन के निर्णय का वास्तविक कारण किसे माना जाता है? तो वास्तविक कारण अंग्रेजों की फूट डालो और राज्य करो की नीति को माना जाता है। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और पहला वायसराय कौन था? तो पहला वायसराय लॉर्ड कैनिंग थे। लॉर्ड डलहौजी ने भारतीय राज्यों को हड़पने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी नीति अपनाई थी? तो यह व्यापगत का सिद्धांत की नीति अपनाई गई थी, जिसे हड़प नीति के नाम से जाना जाता है। भारत का पहला वायसराय कौन बना था? लॉर्ड कैनिंग बने थे। नई दिल्ली में स्थित इंडिया गेट का डिजाइन किस वास्तुकार ने तैयार किया था? इंडिया गेट का डिजाइन एडविन लुटियंस के द्वारा तैयार किया गया था। निम्नलिखित में से किसका संबंध भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से नहीं है? तो किसका नहीं है? New deal. Bharat के उस वायसराय का नाम बताइए जिसका संबंध भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान के विवादास्पद इल्बर्ट बिल से था। तो किसका था? लॉर्ड रिपन। निम्नलिखित में से किस इमारत का निर्माण प्रथम विश्व युद्ध में बलिदान देने वाले और विभाजित भारत के सैनिकों के युद्ध स्मारक के रूप में किया गया था? तो किसका किया गया था? India Gate.
होल्ट मैकेंजी ने भारत में राजस्व संग्रहण की निम्नलिखित में से कौन सी विधि विकसित की है? तो यह विधि महालवाड़ी प्रणाली की। उस गवर्नर जनरल का नाम बताइए जिसे पैरामाउंसी नामक नीति का आरंभ किया है। तो पैरामाउंसी नीति का आरंभ लॉर्ड वारेन हेस्टिंग ने किया है। भारतीय दंड संहिता जो 1860 में अधिनियमित हुई का मसौदा तैयार करने वाले आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? तो इस आयोग की अध्यक्षता लॉर्ड मैकाले के द्वारा की गई थी। उन्नीस सौ पाँच में बंगाल के विभाजन का आदेश किस वायसराय ने पारित किया था? तो यह लॉर्ड कर्जन के द्वारा पारित किया गया था। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। अगला प्रश्न, 1861 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना डायस के द्वारा की गई थी। तो यह अलेक्जेंडर फ्लेमिंग कनिंघम के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा किया गया है। जब कैबिनेट मिशन भारत आया था तो इंग्लैंड में कौन सा राजनीतिक दल सत्ता में था? तो इंग्लैंड में लेबरन पार्टी का सत्ता स्थापित थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के स्वतंत्र होने के समय ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? तो ब्रिटिश भारत का वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन थे। लॉर्ड क्लाइव भारत में इंग्लैंड अंततः कब लौटा था? तो यह सत्रह सौ सड़सठ में लौटा था। आयरकुट के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना ने कब पोर्टो नोवो युद्ध में हैदर अली को हराया और मद्रास को बचाया था? किस युद्ध में? जुलाई सत्रह सौ इक्यासी में। निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने भारत में कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया और इसे चाय के अलावा सभी ब्रिटिश अधीनस्थ कारोबारी के रूप में खोल दिया? तो किस अधिनियम के तहत? 1813 का चार्टर अधिनियम के तहत। भारत में निम्नलिखित में से किसे स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। उन्नीस सौ बयालीस में किस प्रधानमंत्री के निर्देशानुसार क्रिप्स मिशन भारत आया था? तो Cripps mission Bharat Winston Churchill के समय आया था। निम्नलिखित में से किस वर्ष में महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा में यह ऐलान किया गया था कि इसके बाद भारत ब्रिटिश राज्य द्वारा और उसके नाम पर एक राज्य सचिव के माध्यम से शासित होगा? तो यह किस वर्ष किया गया था? यह अठारह सौ अंठावन ईस्वी में। किस वर्ष में भारत के गवर्नर जनरल को वायसराय की उपाधि दी गई थी? तो वायसराय की उपाधि अठारह सौ अंठावन ईस्वी में दी गई थी। इनमें से किसे भारत में सिविल सेवाओं के जनक के रूप में जाना जाता है? तो किसे? लॉर्ड कॉर्नवालिस को।
वायसराय की कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो यह सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा थे। हिंदुओं और मुसलमानों के बीच की खाई को और बढ़ाने हेतु मतदाताओं को विभाजित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विधेयक पेश किया गया था? तो इसमें मार्ले मिंटो सुधार विधेयक पेश किया गया था। उन्नीस सौ नौ में भारत सरकार के गठन के संबंध में ब्रिटिश सरकार ने इनमें से कौन सा प्रस्ताव दिया था? तो इसमें मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम का प्रस्ताव दिया था। मुंबई में स्थित गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण डायस का स्वागत करने हेतु कराया गया था, तो यह किंग जॉर्ज पंचम के द्वारा। भारत में पहली यात्री ट्रेन वर्ष अठारह सौ तिरपन में डायस और डायस के बीच चलाई गई थी, तो यह बॉम्बे और ठाणे के बीच चलाई गई थी। किस वास्तुकार ने मुंबई स्थित गेटवे ऑफ इंडिया को डिजाइन किया है? तो गेटवे ऑफ इंडिया का डिजाइन एडविन लुटियंस के द्वारा किया गया है। सॉरी दोस्तों, गेटवे ऑफ इंडिया का डिजाइन जॉर्ज बिकेट के द्वारा, किसके द्वारा? जॉर्ज बिटेट के द्वारा किया गया है। जिस सहायक संधि के आधार पर ब्रिटिश अपनी पूरी शक्ति का प्रयोग करके बाह्य एवं आंतरिक खतरों में भारतीय रियासतों की सुरक्षा करने के लिए जिम्मेदार थे, वह किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी? तो यह लॉर्ड वेलेजली के द्वारा प्रतिपादित की गई थी। भारत के किस गवर्नर जनरल ने अठारह सौ अठहत्तर में देसी भाषा प्रेस अधिनियम प्रस्तावित किया था? तो यह लॉर्ड लिटन। निम्न में से कौन सा भारतीय अधिनियम ब्रिटिश प्रधानमंत्री लॉर्ड नॉर्थ की अध्यक्षता वाली समिति की रिपोर्ट पर आधारित था? तो यह विनियमन अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर। निम्नलिखित में से कौन सा साइमन कमीशन का सदस्य नहीं था? तो साइमन कमीशन का सदस्य कौन नहीं था? James A Scott. उन्नीस सौ उनतालीस में भारत के किस वायसराय ने घोषणा की कि भारत ब्रिटेन की ओर से युद्ध में शामिल हो गया है? तो कब की गई थी? लॉर्ड लिनलिथगो ने की थी। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी से संबंधित मामलों को नियंत्रित एवं विनियमित करने हेतु ब्रिटिश सरकार द्वारा पारित प्रथम अधिनियम कौन सा है? तो प्रथम अधिनियम विनिमय अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट है। ब्रिटिश भारत के किस वायसराय ने भारतीय सांख्यिकी सर्वेक्षण कराया था? तो यह लॉर्ड मेयो ने कराया था।
भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक किसे कहा जाता है? तो यह लॉर्ड मिंटो टू को कहा जाता है। सत्रह सौ तिरानवे में किस गवर्नर जनरल के शासन में बंगाल की अस्थायी बंदोबस्त लागू की थी? तो बंगाल की अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लागू किया गया था। डायस में शुरू की गई राजस्व प्रणाली को रतवाड़ी बंदोबस्त के रूप में भी जाना जाता था। तो किस वर्ष शुरू की गई थी? बॉम्बे डेंकन। किस वर्ष में ब्रिटिश सरकार द्वारा सात ब्रिटिश संसद सदस्यों के समूह साइमन कमीशन का गठन किया गया था? तो साइमन कमीशन का गठन उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में किया गया था। इनमें से कौन सा सुधार आंदोलन वर्ष अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिंक के कार्यकाल के दौरान हुआ था? तो यह है सती प्रथा का प्रतिषेध। न दलील न वकील न अपील टिप्पणी इनमें से किससे संबंधित है? तो यह रॉल एक्ट से संबंधित है। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो यह लॉर्ड माउंटबेटन थे। वुड के आदेश पत्र का संबंध निम्नलिखित में से किस सुधार से था? तो यह शिक्षा से था। भारत में देसी भाषा प्रेस अधिनियम किसने पेश किया है? तो यह लॉर्ड लिटन के द्वारा किया गया है। अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड कैनिंग के कार्यकाल के दौरान कौन सा सुधार अधिनियम पारित किया गया था? तो यह विधवा पुनर्विवाह। सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किस वर्ष की थी? इसकी स्थापना सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में की थी। इनमें से किस ब्रिटिश भारत में लोक सेवाओं का जनक माना जाता है? तो यह लॉर्ड कॉर्नवालिस। निम्नलिखित में से किसने सुरक्षा बल्ब सिद्धांत का उपयोग किया और यह राय दी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज थी? तो यह लाला लाजपत राय ने। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका सही कथन क्या है? बाल विवाह निरोधक अधिनियम सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में पारित किया गया था, ऑप्शन बी। ब्रिटिश सरकार ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की स्वीकृति किस वर्ष प्रदान की थी? तो यह उन्नीस सौ नौ में प्रदान की थी। सर्वोपरिसरता की नीति किसने दी थी? तो यह लॉर्ड हेस्टिंग्स ने दी थी। भारत का पहला प्रमुख समाचार पत्र बंगाल गजट किस वर्ष शुरू किया गया था? तो यह सत्रह सौ अस्सी में शुरू किया गया था। इनमें से किस भारतीय रेल का जनक माना जाता है? तो भारतीय रेल का जनक लॉर्ड डलहौजी को माना जाता है। अठारहवीं शताब्दी के अंत में इनमें से किन भारतीय शहरों के महत्व में वृद्धि करके उन्हें प्रेसिडेंसी शहरों का दर्जा प्रदान किया गया? तो यह कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास।
दिल्ली दरबार उन्नीस सौ ग्यारह के दौरान दिल्ली की आधारशिला इनमें से किसने रखी थी? तो यह शिला जॉर्ज पंचम ने रखी थी। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन था? तो पहले गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। भारत के किस वायसराय ने देसी भाषा प्रेस अधिनियम का प्रस्ताव दिया था? तो यह लॉर्ड लिटन। सहायक संधि की प्रणाली को स्वीकार करने वाला भारतीय मूल का शासक कौन था? हैदराबाद के निजाम थे। डायस के अनुसार ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारतीय शासकों को अपनी स्वतंत्र सशस्त्र सेनाओं रखने की अनुमति नहीं दी थी। तो यह है सहायक संधि प्रणाली। सिपाही विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग थे। गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने किस साम्राज्य को चेरी नाम दिया था? तो चेरी अवध साम्राज्य को दिया था। भारत ने इनमें से किस वायसराय ने निर्वाचित स्थानीय सरकारी निकायों के सृजन की पहल की थी? तो यह है लॉर्ड रिपन। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कानपुर क्षेत्र ने अंग्रेज शासन का विरोध करना शुरू किया, जहां नाना साहब के डायस स्थित महल को इसके मुख्यालय के रूप में प्रयोग किया गया था। तो यह किसके? बिठूर। सहायक संधि की प्रणाली को स्वीकार करने वाला भारतीय मूल का पहला शासक कौन था? तो पहला शासक हैदराबाद के निजाम थे। भारत में स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत किस दौरान हुई थी? तो स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत बंग भंग विरोधी आंदोलन के दौरान हुई थी। निम्नलिखित में से किस वायसराय ने उन्नीस सौ उनतीस में भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज्य के अस्पष्ट प्रस्ताव की घोषणा की थी? तो यह लॉर्ड इरविन। अठारह सौ अठारह में भारत की पहली कपड़ा मिल डायस के पास पोर्ट ग्लास्टर में स्थापित की गई थी। तो यह कलकत्ता में की गई थी। अठारह सौ अड़तालीस और अठारह सौ छप्पन के बीच भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसके गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी थे। निम्न में से किस अधिनियम के अंतर्गत बागान मजदूरों को बिना अनुमति के चाय बागानों को छोड़ने की अनुमति नहीं है? तो यह है अंतर्देशीय आव्रजन अधिनियम अठारह सौ उनसठ। भारत में अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा देने में निम्नलिखित में से किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? तो यह थॉमस बैबिंगटन मैकाले की थी। भारत में सती प्रथा का उन्मूलन सबसे बड़े सामाजिक सुधारकों में से एक था। यह गवर्नर जनरल डायस द्वारा किया गया था। तो यह लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा किया गया था। साइमन कमीशन के बहिष्कार का मुख्य कारण क्या था? तो इसका मुख्य कारण है इस आयोग के सभी सदस्य ब्रिटिश थे। Option B. धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। अगर आपको इस वीडियो का pdf लेने के लिए मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन अवश्य करें।